हेलो डियर स्टूडेंट्स, बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel Study With Dular में। बच्चों, ये Class 4 का इंग्लिश बुक है, चैप्टर 8 है और इस चैप्टर का नाम है TheKindKing. The Kind King का अर्थ है दयालु राजा। तो यहाँ पे एक दयालु राजा की कहानी दिया हुआ है, इसको हम लोग पढ़ेंगे और समझेंगे। Once upon a time there was a king in ancient India. एक बार की बात है, प्राचीन भारत में एक राजा था। He was very brave and kind. वह बहुत ही बहादुर और दयालु था। He won many states and established a vast kingdom. वह बहुत सारे राज्यों को जीता था और बहुत बड़ा साम्राज्य स्थापित किया था। He built roads for people. उसने लोगों के लिए रोड बनवाए थे। There were trees beside the roads. और रोड के बगल-बगल में पेड़ भी लगवाए थे। He built rest houses for the poor. और यात्रियों के लिए उन्होंने रेस्ट हाउस मतलब आराम करने के लिए घर भी बनवाए थे। यहाँ पे है ये राजा, यहाँ देख रहे हैं ये राजा जो है हाथी पे आया करता था और सोने के सिक्के इस तरह से इन लोगों को डिस्ट्रीब्यूट करता था, बांटता था। तो यहाँ आगे वही कहानी दिया हुआ है। On the eve of Diwali he use to distribute gold coins among poor people. Diwali के शाम को वो गरीब लोगों के बीच में सोने के सिक्के बांटा करता था, डिस्ट्रीब्यूट करता था, वो छिटके दिया करता था। He had a white elephant. उसके पास एक सफ़ेद कलर का हाथी था। यहाँ पे सफ़ेद कलर का हाथी दिखाई दे रहा है। There was a big round umbrella on the back of the elephant. और उसके ऊपर में, हाथी के ऊपर में एक बड़ा सा छतरी लगा हुआ रहता था। The body of the elephant was covered with silk cloth. और हाथी का जो शरीर था वो रेशम के कपड़े से ढका हुआ होता था। ये कपड़ा जो दिखाई दे रहा है ये रेशम का कपड़ा है, सिल्क क्लॉथ मतलब रेशम का कपड़ा। The cloth and the umbrella were studded with precious stone. और कपड़े में और वो जो छाता ऊपर में बना हुआ रहता था उसमें बहुत कीमती पत्थर उसमें जड़े हुए होते थे, बहुत कीमती मोती पत्थर इस तरह से उसमें जड़े हुए होते थे। Sitting on the elephant the king was distributing coins. हाथी में बैठकर राजा सिक्कों को बांट रहा था। People standing on the both sides of the road were taking coins. लोग रोड के दोनों साइड खड़े थे और सिक्के ले रहे थे। यहाँ पे आगे दिया हुआ है, when the king was returning an old man came near the elephant. जब राजा सिक्कों को लुटाने के बाद वापस जाने लगा तो वहाँ पे एक ओल्ड मैन, बूढ़ा आदमी, उसके हाथी के नज़दीक आया। He stole a pearl from the cloth of the elephant. और वह हाथी के नज़दीक पहुँचने के बाद उसके कपड़े में जो मोतिया लगा रहता था उसमें से एक उसने चोरी कर लिया। One of the soldiers saw him.
तो उसके कई सारे राजा के सोल्जर सैनिक हुआ करते थे, उसमें से एक सैनिक उसको देख लेता है एंड काउट हिम, और उसको पकड़ लेता है। The king ordered the soldier to beat him. राजा ने उसको आदेश दिया कि उसको पिटाई की जाए, उस बूढ़े आदमी को पिटाई करने का आदेश दे दिया। फिर क्या हुआ, the old man was severely beaten, और उस बूढ़े आदमी को बहुत पीटा गया। ही लॉस्ट his sense, वह अपना सेंस खो देता है, मतलब वो बेहोश हो जाता है। When he got his sense he was brought before the king. जब उसको होश आता है तो वह राजा के पास लाया जाता है। The king asked, राजा उससे पूछता है, why did you steal, तुमने चोरी क्यों किया? The old man said, my lord I am a poor man, कि महाराज मैं एक गरीब आदमी हूँ। उस बूढ़े आदमी ने कहा। I was distributing coins, राजा बोल रहा है कि मैं तो सिक्कों को लुटाता हूँ। यस it is right, जी बिल्कुल आप सही कह रहे हैं। I am old and weak, मैं बूढ़ा और कमज़ोर व्यक्ति हूँ। I could not get any coin in that crowd, मैं भीड़ में कोई एक भी सिक्का उठा नहीं पाता हूँ, मैं उसे नहीं ले पाता। वो बूढ़ा आदमी था, कमज़ोर था, इसीलिए अगर भीड़ में जाएगा तो उसे धक्के देकर लोग उसको साइड कर देंगे, तो वो कहाँ से ले पाएगा। वही चीज़ बतलाया कि मैं कमज़ोर हूँ, बूढ़ा हूँ और मैं भीड़ में कोई भी सिक्का नहीं ले पाता। Why do you want coins, राजा पूछ रहा है कि तुम्हें सिक्कों की क्या आवश्यकता है, तुम तो बूढ़े आदमी हो, अपना थोड़ा सा खाना खाना है और घर में रहना है। I have a young daughter to marry, बूढ़ा आदमी बतला रहा है कि मेरी एक बेटी है जो शादी के लायक हो गई है। I have no money for it, लेकिन उसकी शादी के लिए मेरे पास कोई भी पैसे नहीं है। What do you want now, तो आखिर तुम क्या चाहते हो, राजा उसको पूछ रहा है कि तुम क्या चाहते हो। अब यहाँ पे ओल्ड मैन क्या कह रहा है, the old man said I have heard about you, मैंने आपके बारे में सुना है। You are as much kind as angry, जैसा कि आप गुस्सा करते हैं, जैसा क्रोधित होते हैं, उस तरह से आप दयालु भी हैं। वो बूढ़ा आदमी राजा को कह रहा है कि आप जिस प्रकार से गुस्सा करते हैं, क्रोधित होते हैं, उस प्रकार से आप एक दयालु आदमी भी हैं। I have already seen your anger, मैं आपका क्रोध देख चुका हूँ। Now I want to see your kindness, अब मैं आपका दया देखना चाहता हूँ, दयालुता देखना चाहता हूँ। The king thought for a moment, राजा थोड़ी देर के लिए सोचने लगा। He ordered his man to give a bag of coins to the old man, और उसने अपने एक आदमी को आदेश दिया कि वह सिक्कों से भरी एक बैग, एक पोटली उस बूढ़े आदमी को दे दे। The old man went from there happily, और फिर उसको एक कॉइन्स बैग मिल गया और बूढ़ा आदमी जो है वहाँ से खुशी-खुशी चला जाता है। He arrange the marriage to his daughter, और फिर वह अपनी बेटी का शादी की व्यवस्था करता है। The king came to bless the bride and the bridegroom, और राजा फिर वहाँ पे आता है और दूल्हा दुल्हन को आशीर्वाद देता है। ही अनाउंस there, और वहाँ पे वह घोषणा करता है, from today I shall provide all facilities for the marriage of a poor girl. वहाँ पे वो घोषणा करता है कि आज से किसी भी गरीब लड़की की शादी के लिए जो भी सुविधाएं जुटानी पड़ेगी वो सारी सुविधाएं मैं जुटाऊंगा। मतलब राजा की तरफ से सारी सुविधाएं मिलेगी शादी की। तो यहाँ पे यह स्टोरी समाप्त हो जाता है। यह है दयालु राजा की कहानी। तो आइए देखते हैं इसमें क्या क्वेश्चन दिया हुआ है। सबसे पहले यहाँ पे दिया हुआ है न्यू वर्ड्स। यहाँ पे जो थोड़े से डिफिकल्ट वर्ड है, किंगडम, प्रीशियस, इस तरह के वर्ड जो है आप लोग पढ़कर कम से कम इसको याद कर लेना है। खास करके छोटे बच्चे हैं फोर क्लास के, तो उसको ज़रूर याद करना चाहिए। और ये है इस चैप्टर का मुख्य क्वेश्चन। काफ़ी कम क्वेश्चन दिया हुआ है लेकिन कई तरह का क्वेश्चन दिया हुआ है। यहाँ पे अरेंज करने के लिए दिया हुआ है। स्टोरी में सबसे पहले कौन सा लाइन आया, इस तरह से स्टोरी चला हुआ है, उस तरह से इसको सजाना है। और यहाँ राइट द फेमिनाइन जेंडर, यहाँ पे स्त्रीलिंग लिखना है इस वर्ड का। उसके बाद देखते हैं आगे क्या है। क्वेश्चन नंबर थ्री का ये हाफ पार्ट यहाँ पे दिया हुआ है। क्वेश्चन नंबर फोर यहाँ पे आर्टिकल्स फुलफिल करना है। क्वेश्चन नंबर फाइव में मैच करने के लिए दिया गया है। यहाँ पे एनिमल का नाम है, मूवमेंट वर्ड वो किस तरह से चलता है इसके बारे में बतलाया गया है। जैसे कि एलिफेंट दिया हुआ है, वॉक इसको मिलाया गया है, हॉर्स रन है, अर्थवर्म क्रॉल है, रेबिट हॉप और डियर गैलप। तो यहाँ पे जो दिया हुआ है ये बिल्कुल सही है, इसलिए मैं आगे इसका आंसर नहीं दूंगा। और क्वेश्चन नंबर सिक्स में ट्रू फॉल्स जो दिया हुआ है वो भी राजा दयालु था तो सही है, एलिफेंट काला था नहीं तो फॉल्स है, ये भी सही है। ओल्ड मैन के पास एक उसका एक बेटा था, नहीं उसकी एक बेटी थी, फॉल्स, तो ये भी सही है। किंग बिल्ट रोड्स, राजा ने लोगों के लिए रोड बनवाए, ये भी सही है, यहाँ ट्रू दिया हुआ है। और राजा दूल्हा दुल्हन को आके आशीर्वाद देता है, ये भी सही है। तो यहाँ भी जो दिया हुआ है ये बिल्कुल सही है, इसलिए मैं आगे इसका आंसर नहीं दूंगा। और आगे कुछ दिया हुआ है इसमें, यहाँ पे कुछ वर्ड्स दिया हुआ है जो लास्ट में हमेशा दिया रहता है। तो आइए मैं आप लोगों को इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो है उसका आंसर बना के दे देता हूँ। ये है चैप्टर एट का question answer. What did the king do on the eve of Diwali? The king distributed gold coins among the poor people on the eve of Diwali. Who caught the old man? A soldier of the king caught the old man. What did the king give to the old man? The king gave a bag of coins to the old man. What did the king announce? The king announced that from that day he would provide all facilities for the marriage of a poor girl. यहाँ पे क्वेश्चन आंसर हो गया। क्वेश्चन नंबर थ्री दिया हुआ है, यहाँ पे टू नहीं दिया हुआ है। एक्चुअली टू को यहाँ पे लिखने से आपको समझ में नहीं भी आ सकता था, इसीलिए मैं आपको वहाँ पे वीडियो के पेज में ही बतला देता हूँ। आइए चलते हैं वहीं पे। ये है बुक का पेज, इसमें मैं बतलाता हूँ टू नंबर का, यहाँ अरेंज करने के लिए है।
यहाँ पे सबसे वन नंबर में होगा देयर वाज ए किंग, ये वन नंबर हो जाएगा। तो यहाँ पे लिखते हैं वन, ये वन लिख देते हैं। और उसके बाद दूसरा नंबर में क्या होगा, दूसरा नंबर में होगा ये the king was distributing gold coins, उसके बाद दूसरा नंबर में ये हो जाएगा, ये टू नंबर। उसके बाद थ्री नंबर में हो जाएगा बी नंबर का the old man stole a pearl, एक बूढ़े आदमी ने एक पर्ल मोती चुरा लेता है, ये हो जाएगा थ्री नंबर का, ये थ्री। उसके बाद फोर नंबर में the man was severely beaten, और उसकी बहुत ज़्यादा पिटाई हो जाता है, तो यहाँ पे हो जाएगा फोर नंबर, ये है फोर। उसके बाद फाइव नंबर में आ जाएगा he was given a bag of coins, और उसके बाद जो है राजा उसको एक, अ, कॉइन्स का बैग देता है, तो ये हो जाएगा फाइव नंबर में, ये फाइव नंबर। उसके बाद सिक्स नंबर में ये हो जाएगा the old man arranged his daughter's marriage, अपनी बेटी का वो शादी का व्यवस्था करता है, यहाँ पे हो जाएगा सिक्स, ये सिक्स नंबर हो गया। और लास्ट बच गया ये सेवन नंबर, राजा आके दूल्हा और दुल्हन को आशीर्वाद देता है, ये सेवन नंबर, ये हो गया कंप्लीट। इस तरह से यहाँ पे हम लोग इसको अरेंज कर सकते हैं। अब नेक्स्ट लेते हैं, वहाँ पे आगे में थ्री नंबर का क्वेश्चन का आंसर दिया हुआ है। यहाँ पे है थ्री नंबर का आंसर जो है ये फेमिनाइन जेंडर मतलब स्त्रीलिंग बनाने के लिए कहा गया है। ब्राइड ग्रूम का मतलब होता है दूल्हा और ब्राइड का मतलब होता है दुल्हन। तो इस तरह से विजार्ड विच सारे शब्द का बना दिया गया है। हॉर्स मेयर हो गया, डॉग बीच और wizard witch, peacock peahen, nephew niece, tiger tigress, lion lioness, ox cow, grandfather grandmother. और क्वेश्चन नंबर फोर जिसमें ए एन और द का प्रयोग करने के लिए कहा गया है, ये एक, इसको आर्टिकल्स कहा जाता है। तो यहाँ पे डायरेक्ट इसका आंसर दिया हुआ है। यहाँ पे यह चैप्टर पूरी तरह समाप्त हो गया है। अगर हमारा वीडियो आप लोगों के लिए हेल्पफुल होता है तो आप हमारे इस वीडियो को एक लाइक जरूर कीजिए और इसी तरह का और वीडियो पाने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके रखें, अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए। और नेक्स्ट चैप्टर को पढ़ने के लिए हम लोग नेक्स्ट वीडियो पे चलते हैं। आइए नेक्स्ट वीडियो पे चलते हैं।